हे गाइस, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाए ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल।
सो गाइज, आज की इस वीडियो का थंबनेल और टाइटल देखकर आपको समझ आ गया होगा कि आपका भाई आज आपको बताने वाला है कि आप घर बैठे कैसे अप्लाई कर सकते हैं पूरे एक लाख रुपए से लेकर दस लाख रुपए तक का लोन केवल और केवल अपने मोबाइल फ़ोन से। जी हाँ गाइज, अपने मोबाइल फ़ोन से आप घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं लोन। चौरासी महीने तक के लिए आपको यहाँ पर लोन मिल जाएगा। सबसे कम इंटरेस्ट पर आपको यहाँ पर लोन मिलेगा। covid-19 में अगर आपके घर में कोई मेडिकल इमरजेंसी आ गई है, शादी के लिए आपको पैसे की जरूरत है, या फिर आप अपने बंद कारोबार को स्टार्ट करने की सोच रही हैं, एजुकेशन के लोन लेना चाहते हैं, या फिर अपनी पर्सनल ज़रूरत को पूरा करने के लिए सोच रही हैं एक लोन लेने की, समझ नहीं आ रहा कहाँ पर लोन अप्लाई करें, तो गाइस वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना, क्योंकि आपका भाई आपके लिए यहाँ पर एक आज ऐसा ट्रस्टेड बैंक लेकर आया जहाँ पर आप एक लाख रुपए से लेकर दस लाख रुपए तक के लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप लेना चाहते हैं लोन तो वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना, इस वीडियो को आपने लाइक करना होगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जो ऊपर आपको रेड कलर का बटन दिखाई दे रहा है उसको प्रेस करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबा देना ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस देखते हैं कौन सा वो बैंक है जहां पर आप ले सकते हैं एक लाख रुपए से लेकर दस लाख रुपए तक का लोन। चलिए शुरू करते हैं। सो गाइज, अगर आप लेना चाहते हैं इस covid-19 में लोन तो एक लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आपने उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने जो वेबसाइट ओपन होगी उस वेबसाइट का नाम है कैपिटल फर्स्ट डॉट कॉम। जी हाँ गाइज, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर I D F C first bank की। ये एक ऐसा ट्रस्टेड बैंक है जहाँ पर आप ले सकते हैं दस लाख रुपए तक का लोन। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर personal loan का पेज ओपन कर रखा है और यहाँ पर इन्होंने सबसे पहले लिख रखा है कि भाई हम आपको यहाँ पर एक लाख रुपए से लेकर चालीस लाख रुपए तक का लोन दे सकते हैं। मैंने आपको स्टार्टिंग में चालीस लाख रुपए का लोन इसलिए नहीं बोला ताकि आपको ये ना लगे कि भाई ये बंदा झूठ बोल रहा है, चालीस लाख रुपए तक का लोन तो मिल ही नहीं सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप यहाँ पर चालीस लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं है तो फिर आप ये लोन नहीं ले सकते हैं। अब आपको यहाँ पर क्या डॉक्यूमेंट्स देने हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, किसको लोन मिलेगा किसको नहीं मिलेगा, सब कुछ इस वीडियो के अंदर आपको बता दूंगा। वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना। लोन अप्लाई करके आपको लास्ट बताऊंगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं गाइस, यहाँ पर इन्होंने लिख रखा है कि भाई चालीस लाख रुपए तक के लोन हम आपको यहाँ पर दे सकते हैं। पूरी तरीके से पेपरलेस online loan के लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, यानी पूरी तरीके से डिजिटल सेक्शन आपको यहाँ पर मिलेगा जहाँ पर आपको फिजिकली डॉक्यूमेंट्स वगैरह नहीं देने हैं। सारे डॉक्यूमेंट्स आपको ऑनलाइन ही अपलोड करने होंगे, पेपरलेस से पूरी तरीके से यहाँ पर जो आप लोन अप्लाई करने वाले हैं, ठीक है। आपको जो लोन यहाँ पर मिलेगा वो मिलेगा बारह महीने से लेकर चौरासी महीने तक के लिए, जैसे कि मैं आपको बोल रहा था। और आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा दस पॉइंट पचहत्तर परसेंट पर एनम से।
अप्लाई नाउ का टैब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, आप चाहे तो डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको लास्ट में अप्लाई करके दिखाऊंगा। पहले आपको यहाँ पर बताऊंगा features and benefits, eligibility criteria, ठीक है, कैलकुलेटर आपको यहाँ पर मिल जाएगा और किस तरीके से आपने अप्लाई करना, डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर क्या देने होंगे। गाइस अगर मैं बात करूँ यहाँ पर फीचर्स एंड बेनिफिट्स की, तो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो फीचर्स एंड बेनिफिट्स यहाँ पर मिलने वाले हैं, यहाँ पर ये वही बात बोल रहे हैं कि भाई देखिए आप एक तो ईजी एप्लीकेशन यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं, पूरी तरीके से पेपरलेस है, हाई डिसबर्सल अमाउंट आपको यहाँ पर मिलेगी चालीस लाख रुपए तक की, फ्लेक्सिबल टेनर आपको यहाँ पर मिलने वाला है, यानी आप सात साल तक के लिए लोन यहाँ पर ले सकते हैं। Personal loan लेने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूँ तो गाइज यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि भाई अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आपके पास एक सेविंग अकाउंट होना चाहिए जिसके अंदर आप जो है पेमेंट एक्सेप्ट करेंगे, ठीक। सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है कि अगर आपका saving account IDFC first bank के अंदर है तो आपको यहाँ पर आईटीआर नहीं देनी है। जी हाँ गाइज, विदाउट आईटीआर आप यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर ये बोले कि भाई आपके पास पिछले तीन महीने की बैंक स्टेटमेंट होनी चाहिए, उसी से आपकी एलिजिबिलिटी का पता चलेगा। अगर आप एक सैलरीड इंडिविजुअल हैं तो यहाँ पर ये बोले कि भाई आपको यहाँ पर पिछले तीन महीने की बैंक स्टेटमेंट देनी होगी और आपकी जो मिनिमम मंथली सैलरी है वो कम से कम बीस हज़ार रुपये महीना होनी चाहिए और आपको यहाँ पर चालीस लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है। यह है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अब मैं यहाँ पर बात करूँ अगर ईएमआई कैलकुलेटर की, इसके बारे में आपको यहाँ पर मैं ज़रूर बताऊंगा, क्योंकि बहुत ऐसे मेरे भाई हैं जो मेरे पास कमेंट्स करते हैं कि भाई हमारी सैलरी बीस हज़ार रुपये महीना है, हम लेना चाहते हैं दो लाख रुपए का लोन या फिर एक लाख रुपए का लोन, हमें बता दीजिए हमारी ईएमआई कितनी होगी। तो मैं तो वहाँ पर बता नहीं सकता, इसलिए यहाँ पर हर एक कंपनी, हर एक फाइनेंस कंपनी, हर एक बैंक अपनी वेबसाइट के अंदर ईएमआई कैलकुलेटर देने लग गया है, क्योंकि इस तरह की क्वेश्चन उनके पास भी आते हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ पर क्या करना है, अपनी ईएमआई जरूर कैलकुलेट कर लेनी है ताकि आपको समझ आ जाए कि अपनी सैलरी के हिसाब से क्या आप उस ईएमआई को पे कर सकते हैं जो आप यहाँ पर लोन लेने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहाँ पर लेंगे एक लाख रुपए का लोन पर बारह परसेंट पर एनम के इंटरेस्ट पर छत्तीस महीने के लिए, तो आपकी ईएमआई हो जाएगी तैंतीस सौ इक्कीस रुपये। यानी अगर आपकी सैलरी दस हज़ार महीना भी है तो आप यहाँ पर तैंतीस सौ इक्कीस रुपये की ईएमआई आसानी से भर सकते हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ पर अपनी ईएमआई जरूर कैलकुलेट कर लेनी जितना भी लोन आप यहाँ पर लेना चाहते हैं। फिर उसके बाद आपने अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है और लोन के लिए अप्लाई करना है, ठीक है। यहाँ पर उन्होंने स्टेप बाय स्टेप बता रखा है किस तरीके से आपने लोन के लिए अप्लाई करना है, वो हम लास्ट में देखेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स आपको क्या देने हैं लोन लेने के लिए। तो गाइस यहाँ पर ये बोल रही है कि भाई आपको यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स देने हैं उसमें सबसे पहले आपको यहाँ पर एक तो पैन कार्ड और फॉर्म सिक्सटीन आपको यहाँ पर देना होगा, ठीक है। एड्रेस प्रूफ में आपको यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स देने हैं उसमें आपको यहाँ पर जो है valid passport, Aadhaar card, voter identity card, driving licence, job card issue by NREGA, ठीक है, और नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर। इनमें से आप यहाँ पर कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स दे सकते हैं एड्रेस प्रूफ में। एडिशनल एड्रेस प्रूफ में आपको यहाँ पर क्या डॉक्यूमेंट्स देने हैं उसमें यहाँ पर उन्होंने बता रखा है कि भाई आप जो है यहाँ पर रजिस्टर्ड सेल्स डीड, Latest bank statement, latest passbook, rent agreement, utility bill, property और म्युनिसिपल टैक्स रेसिप्ट जो मिलती है आपको वो दे सकते हैं आप यहाँ पर, ठीक है। इनमें से आप यहाँ पर कोई भी एक डॉक्यूमेंट दे सकते हैं। अब बात यहाँ पर आती है कि इनकम प्रूफ में आपको यहाँ पर क्या डॉक्यूमेंट्स देने हैं। गाइज इनकम प्रूफ में आपको यहाँ पर अगर आप एक सैलरीड हैं तो पिछले तीन महीने या फिर छः महीने की बैंक स्टेटमेंट आपको यहाँ पर देनी होगी, जिस अकाउंट के अंदर आपकी सैलरी क्रेडिट होती हो। अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आपको यहाँ पर पिछले तीन महीने की बैंक स्टेटमेंट देनी होगी, जिसके अंदर आपकी जो डेबिट और क्रेडिट जो अमाउंट है वो शो हो रही हो, ठीक है। लेटेस्ट पिछले तीन महीने की सैलरी स्लिप भी आप यहाँ पर दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बिजनेस प्रूफ में आपको यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स देने हैं उसमें आपको यहाँ पर म्युनिसिपल टैक्स बिल, ग्राम पंचायत सर्टिफिकेट, ठीक है, shop certificate, GST certificate, ITR वगैरह, उद्योग आधार, इनमें से आप यहाँ पर कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स दे सकते हैं। बैलेंस ट्रांसफर अगर आप करना चाहते हैं उसके लिए जो डॉक्यूमेंट्स है वहाँ पर इन्होंने बता रखा है, ठीक है। अब बात यहाँ पर यह आती है गाइज, आपने लोन के लिए किस तरीके से अप्लाई करना है। मैंने तो यहाँ पर इन्होंने स्टेप बाय स्टेप बता रखा है, यानी आप यहाँ पर लोन जो है केवल चार स्टेप में कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। जो फर्स्ट स्टेप है इसके अंदर आपको सबसे पहले अपनी जो है पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल करनी होगी, जिसके अंदर आपको आपकी एलिजिबिलिटी इंस्टेंटली पता चल जाएगी। अगर आप एलिजिबल होंगे लोन लेने के लिए तो सेकंड स्टेप के अंदर आपको डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने होंगे। डॉक्यूमेंट्स में आपको यहाँ पर वही डॉक्यूमेंट्स देने हैं जो मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं, इनके अलावा आपको यहाँ पर कोई और डॉक्यूमेंट्स नहीं देना है। कुल मिला के बात यह है गाइज, डॉक्यूमेंट्स में आपको यहाँ पर Aadhaar card, PAN card, bank account statement, salary slip देनी होगी। अगर आप अगर आप एक सैलरीड हैं और अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड है तो आपको यहाँ पर Aadhaar card, PAN card, bank statement और आपको यहाँ पर आईटीआर देनी होगी। ये डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर चाहिए। उसके बाद आपने यहाँ पर डॉक्यूमेंट सबमिट कर देने हैं। जो तीसरा स्टेप है उसके अंदर गाइज जब आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट सबमिट कर देंगे आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे, ठीक है, आपकी वेरिफिकेशन होगी, आपके पास कॉल आएगी। अगर आपकी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाती है, आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाते हैं तो आपका लोन अप्रूव हो जाएगा। एक बार लोन अप्रूवल मिलने के बाद आपकी लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट के अंदर एक से दो दिन के अंदर आपको मिल जाएगी, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी एक बार अगर आपको अप्रूव मिला तो आपकी एक से दो दिन के अंदर लोन अमाउंट बैंक के अंदर मिल जाएगी। चार स्टेप में आप आईडीएफसी फर्स्ट बैंक से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, अप्लाई now पर क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई now पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर डालना होगा, आपका डेट ऑफ बर्थ डालना होगा अगर आप एग्जिस्टिंग यूज़र हैं। उसके बाद गेट योर ऑफर पर क्लिक करना होगा। लेकिन अगर आप एग्जिस्टिंग यूज़र नहीं है, अगर आप एक नए कस्टमर हैं, ठीक है, तो आपको नीचे क्लिक here पर क्लिक करना होगा। एग्जिस्टिंग यूजर का मतलब है अगर आपका आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के अंदर पहले से अकाउंट है तो, ठीक है, तो आपको यहाँ पर mobile number, date of birth डालना है। नए कस्टमर है तो क्लिक here पर क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक here पर क्लिक करेंगे गाइज, अब आपको यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर डालना होगा और मोबाइल नंबर डालने के बाद गाइज आपको यहाँ पर जो है जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना होगा। एक ओटीपी आपके पास आएगी, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देनी है और आपने इसको नेक्स्ट कर देना होगा, ठीक है। ओटीपी मेरे पास अभी तक नहीं आई है, आ चुकी है, ठीक है। और ओटीपी क्या है भाई, चौंतीस बत्तीस बाईस।
चौंतीस बत्तीस बाईस, ओ टी पी डाल दी, नेक्स्ट करते हैं। जैसे ही इसको नेक्स्ट करेंगे गाइस, नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने पेज जो है कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। पेज ओपन होने के बाद गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से पेज आपको यहाँ पर दिखाई देना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर loan अमाउंट चूज करनी है, कितना loan आपको यहाँ पर चाहिए। इस loan अमाउंट का आप घटा भी सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं। 15 लाख रुपए तक के loan के लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आपने यहाँ पर चूज़ करना है कितना loan आप लेना चाहते हैं, कितने महीने के लिए loan लेना चाहते हैं, वो आपको यहाँ पर चूज़ करना है। पर्पोज करना है किस चीज़ के लिए आप ये loan लेना चाहते हैं। और यहाँ पर इन्होंने बता भी रखा है कि भाई अगर आप 15 लाख का loan लेते हैं, चौंतीस हज़ार नौ सौ तीन रुपये की आपकी ई एम आई हो जाएगी। 60 महीने का loan है। सिंपली आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोसीड करेंगे उसके बाद आपको पर्सनल डिटेल देनी है, उसके बाद इंप्लॉयमेंट डिटेल देनी है, लास्ट में आपको यहाँ पर रेफरेंस डिटेल देनी है और लास्ट में आपको जो है डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, loan एप्लीकेशन सबमिट कर देनी है। आपकी वेरिफिकेशन होगी, loan अप्रूव अगर होता है तो loan आपके बैंक अकाउंट के अंदर एक से दो दिन के अंदर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो, तो गाइज आप इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। I D F C first bank से loan में यहाँ पर loan अप्लाई करके आपको नहीं दिखाऊंगा क्योंकि loan मुझे नहीं चाहिए, loan आपको लेना है, तो इसलिए आपको सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने होंगे। गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, पहली बार वीडियो देखे चैनल सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। आगे बस इतना ये वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.